Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कैंडल वैक्स रीडिंग और आज के रीडिंग में हम देखेंगे आपके लाइफ में क्या आप रिसीव करने वाले हो, क्या आपको मिलने वाला है। सो, ये कोई ब्लेसिंग्स हो सकता है, ये कोई आपके कर्म का फल हो सकता है बहुत अच्छा, ये हो सकता है कोई न्यू रिलेशनशिप हो, ये हो सकता है कोई आपका फाइनेंशियल प्रॉस्पेरिटी हो, कोई न्यू जॉब हो, कुछ भी ये हो सकता है। Okay, so this will be a timeless prediction, gender neutral reading, male female सभी के लिए है। So let's see, let's find out guys. और चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करें और Instagram में फॉलो करें। You can also subscribe my second channel. But this is a general prediction, तो हो सकता है रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज ले लेना, बाकी को जाने देना। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में वो क्या रिसीव करने वाले हैं, क्या मिलने वाला है उनको। ओह वाओ, पहले ही मुझे डायमंड दिख गया है यहाँ पे। You know this is called the diamond in the tarot card. इसका मतलब क्या है पता है? टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न है ये। उसका कोई भी राशि आपके हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। आपके लाइफ में पहले ही जो दिख गया है दैट इज़ अ स्टेबिलिटी। ठीक है, लाइफ में आपके जो चीज़ आप एक्सेस करना चाहते हो, फॉर एग्जांपल हो सकता है कि आप कोई पोजीशन हासिल करना चाहते हो ताकि आपका इनकम बढ़े, कोई स्टेटस डेफिनेटली आपका हाई हो सकता है। ठीक है, ऑफिशियल स्टेटस आपका हो सकता है कि आपका कोई नया पद आपको मिले, ठीक है, कोई न्यू रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मिले। अभी देखो नेक्स्ट ये जो आपके रिलेशनशिप है, ठीक है, वो फिक्स हो जाए, किसी के साथ रिश्ता फिक्स हो रहा है, ग्राउंडेड हो रहा है, मतलब क्या है ना, इसमें क्या है, यहाँ पे देखो अच्छे से एक सेवन आ रहा है यहाँ पे। सो हो सकता है within seven weeks to seven days या सेवन मंथ्स हो सकता है आपको ये स्टेबिलिटी कोई आके ऑफर करे। आपके पर्सनल लाइफ में हो सकता है, आपको प्रोफेशनल वर्क लाइफ में हो सकता है। कुछ लोग यहाँ पे बहुत ही मुझे लग रहा है स्ट्रेस ले रहे हो, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हो और आपको थोड़ा सा इनसिक्योरिटी इश्यूज भी है। आपको लग रहा है कि आने वाले समय में सब कुछ सही होगा या नहीं। अच्छा, कुछ और देखते हैं। मैं क्लूज आप जानते ही हो, मैं देती हूँ। कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है यहाँ पे यस, आप ना कोई भी पीपल पेड़ या कोई भी वट वृक्ष हो सकता है, वहाँ पे हो सकता है कि आप जाके पूजा करते हो, या हो सकता है वो वट वृक्ष या पीपल पेड़ जो काफ़ी ज़्यादा पवित्र माना जाता है, हो सकता है कि वो वो पेड़ आपके सामने हो, या उस पेड़ में कभी ना कभी कभार मंदिर या मस्जिद में आपने ना कुछ बांध के रखा था। ये मस्जिद में भी बांध के रखते हैं या मंदिर के सामने जो पेड़ है वहाँ पे भी लोग बांध देते हैं। कुछ गठ बंधन जैसा कुछ होता है ना कि बांध के चले जाता है विशेष, उस तरह से। ओके, तो वो आपको फल देने वाला है, ठीक है। अगर आपने मन्नतें मांगी थी तो of course it will come into fruition, मतलब वो फल आपको मिलेगा। कुछ लोग यहाँ पे मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा आपके जो लव लाइफ है ना, प्यार वाला रिश्ता है, वहाँ पे काफ़ी अच्छा से कोई आपको समझने वाला है, कोई आपकी बात को सुनने वाला है, कोई आपके लिए एक्शन लेने वाला है। So some action is coming towards you. Okay, मुझे लग रहा है पहले दफ़ा में तो आपके बात कोई नहीं सुनना चाहता था, मुझे लग रहा है आपके पार्टनर हो या कोई भी रिलेशनशिप हो, लेकिन आपके बात को बहुत ध्यान से सुना जाएगा। यहाँ पे एक स्टार जैसा बन रहा है, आइदर आप हो सकता है कि एक्वेरियस हो या हो सकता है star, this is your destiny, ठीक है। आपके डेस्टिनी में जो है ना वो डेफिनेटली आपको मिलने वाला है। किसी का यहाँ पे हेयर में आपने स्टाइल करवाया है रिसेंटली, स्पेशली बॉयज हो सकता है आपने स्टाइल करवाया। ओके, um, किसी ने नेल कटर यूज़ किया है रिसेंटली या करने वाले हो नेल कटर्स को, या कुछ आप लोग टूल्स को यूज़ करने वाले हो अपने घर में कुछ रिपेयर करने के लिए, इस तरह से मुझे लग रहा है। I am just giving you hints. तो वो भी एक चीज़ है कि जहाँ से कुछ रिलेशनशिप भी ना ऑफ कोर्स मेंटेनेंस होगा उस रिलेशनशिप का, ठीक है। जिस तरह से हमारे घर में बहुत कुछ आइटम्स हो जाते हैं बहुत पुराने, लेकिन उसको मेंटेनेंस करना पड़ता है, तो इस तरह से रिलेशनशिप भी है जिसको देखभाल करना पड़ता है। एक पेड़ की तरह है वो, उसको पानी देना पड़ता है, प्यार करना पड़ता है, तब जाके हमें अच्छा सा फल मिलता है। ओके, ऑलराइट। कोई यहाँ पे अपना फेशियल बहुत ज़्यादा मतलब अपने स्किन का या अपने बॉडी का हो सकता है अच्छा सा आप ट्रीटमेंट कर रहे हो या अपना ध्यान रख रहे हो, you are taking good care of your health. Okay, यहाँ पे टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन भी छोड़ के कुछ साइंस जिस तरह से मुझे दिख रहा है वो तो एक्वेरियस मुझे दिख गया था एयर साइन में से, ऐसे भी सारे साइंस के लिए है। मुझे लग रहा है कि इस यहाँ पे कुछ मतलब इस रीडिंग को देखने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा हल्का महसूस होगा, you will feel light. कुछ लोग हैं यहाँ पे हो सकता है कि आपको कुछ स्पेस चाहिए था लाइफ में कि maybe you are so much, मतलब इतना ज़्यादा आप सफोकेटेड फील कर रहे थे, कोई रिलेशनशिप में हो सकता है या कोई घुटन आपको लग रहा था कोई जॉब में, ठीक है, आप उसको छोड़ना चाहते थे लेकिन आप छोड़ नहीं पा रहे थे, ठीक है, किसी भी हालत में या मजबूरी के वजह से, लेकिन वहाँ से मुझे लग रहा है वो सारे चीज़ रिपेयर होना स्टार्ट हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा आपके सारे प्रॉब्लम्स। यहाँ पे जे लेटर इम्पॉर्टेंट है, आई लेटर इम्पॉर्टेंट है, एल लेटर इम्पॉर्टेंट है। ओके, आपके घर के आसपास बहुत ज़्यादा गिलोरी हो सकता है, स्क्विरल हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा क्यूट रिलेशनशिप आप अट्रैक्ट करने वाले हो। Squirrels are very cute, they are very naughty also at the same time. थोड़ा सा शांत भी होते हैं लेकिन थोड़ा सा इधर उधर भागते रहते हैं। ओके, तो हो सकता है कि इस तरह का रिलेशनशिप आप अट्रैक्ट करो अपने लाइफ में जो काफ़ी ज़्यादा यंग है, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा नटखट भी है, ठीक है। आप हो सकता है काफ़ी ज़्यादा मैच्योर हो, ये पर्सन हो सकता है काफ़ी ज़्यादा नटखट है, मतलब कुछ इस तरह का रिलेशनशिप ऑपोजिट हो सकता है। ऑल राइट, मुझे लग रहा है कुछ लोगों को अपना लाइफ पर्पस पता चल गया होगा थ्रू डिफरेंट हो सकता है रीडिंग से, या हो सकता है खुद ब खुद आपने वाकिफ़ हुए होंगे कि what is your life purpose और आप उसी लाइफ पर्पस से आगे बढ़ोगे और आपके जो भी ख्वाब है, ख्वाहिश है, वो पूरी होते हुए मुझे दिखाई दे रहा है। कुछ लोगों के घर में दो मंजिला का घर हो सकता है, आपको यहाँ पे हो सकता है कि आप काफ़ी ज़्यादा अपने टेरेस में चले जाते हो, छत में चले जाते हो और वहाँ पे जाके काफ़ी हद तक आप सोचते रहते हो, specially during the evening time या मॉर्निंग टाइम काफ़ी ज़्यादा सोचते हो। मतलब आपका सोचने का जगह जो है ना, शांति से सोचने का जगह वो टेरेस ही है। आपको कुछ पल याद आ रहे हैं जो काफ़ी ज़्यादा आपको लग रहा है आप मिस कर रहे हो किसी को, you are missing someone very badly and that person is also missing you. Hmm, alright. कुछ कॉर्नर्स में, आपके घर के कुछ कॉर्नर्स में कुछ डिस्टर्बेंसेस हो सकते हैं वास्तु के अनुसार। आप थोड़ा सा corner, okay, of your house, उसमें थोड़ा सा आप ध्यान रखें। सीढ़ी बहुत ज़्यादा दिख रहा है, आधा तो आप बचपन में बहुत ज़्यादा सांप सीढ़ी वाला गेम खेलते थे, या आप बहुत ज़्यादा मतलब you are excessively career oriented, या आप टॉप पोजीशन पे बहुत शॉर्टकट वे में पहुंचना चाहते हो, फाइनेंशियल अबंडेंस अपने लाइफ में लेके आना चाहते हो, लेकिन आपको जो है ना, ठीक है, आपके लाइफ पाथ जो है ना उस तरह से दिख रहा है कि आपको स्टेप बाय स्टेप आपको जाना पड़ेगा। This is like the step by step, step by step. First step आपने कंप्लीट कर लिया, फिर सेकेंड स्टेप। जिस तरह से इंटरव्यू राउंड्स होते हैं, क्या एक राउंड पे आप लोग क्लियर हो जाए तो नहीं, suppose there are three rounds, ठीक है, तो उसमें एक एक स्टेप करके आप आगे बढ़ोगे। कुछ लोगों को मुझे लग रहा है गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव एग्जाम्स आप देने वाले हो और स्टेप वाइज आप आगे बढ़ने वाले हो, अगर आपने अच्छी तरह से प्रिपरेशन किया है तो।
ऑलराइट हम्म। कुछ लोग के जो आपने कपड़ा पहना है, ठीक है, उसमें हो सकता है फ्लोरल डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा हो, या फूल इस तरह से इंडिकेट किया जाता है कि फूल हमारे लाइफ में काफ़ी ज़्यादा सुगंध लेके आते हैं, फ्रेगनेंस लेके आते हैं, राइट, और वो हमारे दिल को काफ़ी ज़्यादा सुकून देता है। तो इस रिलेशनशिप फूल जैसा खिलेगा, एक रिलेशनशिप, एक रिश्ता जो फूल की तरह होगा, जिसमें का कोई भी कंडीशनल लव नहीं, अनकंडीशनल लव आपको मिलने वाला है। आपने शायद जिनके ऊपर ट्रस्ट किया था वो उसने ट्रस्ट तोड़ दिया badly, they had hurt you, but वो एक टेम्पोररी सिचुएशन था। हम्म, बहुत ज़्यादा नरिशिंग केयरिंग रिलेशनशिप आपके लिए वेट कर रहा है, बट बात आपके ऊपर आता है कि are you ready to accept the offer, क्योंकि आपके अंदर फिर से ट्रस्ट फैक्टर, मुझे लग रहा है आप ट्रस्ट किसी के ऊपर नहीं कर पाते हो, नहीं कर पाते हो किसी के ऊपर। ऑलराइट, यहाँ पे बार बार can you see the bag of treasure, dollar sign वाला बैग आपने देखा था स्माइली पे, सेम जिस तरह से उसी तरह से फॉर्म हो रहा है। सो फाइनेंसेस, फाइनेंशियल पोर्शन आपका काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, या आपके पार्टनर अगर वर्किंग में है, if they are working so definitely they are going to get promotion, ठीक है। आपके घर में, ठीक है, शुभ संकेत आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। एंड डेफिनेटली मुझे लग रहा है लक्ष्मी की जी की कदम आपके घर के ऊपर पड़ने वाला है। ओके, और देखते हैं कि आप क्या-क्या रिसीव करने वाले हो। हम्म, चित्र नक्षत्र किसी का हो सकता है। चित्र मतलब चित्र या हस्त, जहाँ पे हाथ का कारीगरी हो सकता है कि आप कोई भी हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री या कॉटेज इंडस्ट्री या पेंटिंग्स या स्केचेस, आप एक स्केच आर्टिस्ट हो या आप हाथ से कुछ क्रिएट करते हो, इनोवेटिव कुछ करते हो, हो सकता है कि आप ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करो उसी से, या आपको कॉन्ट्रैक्ट्स रिसीव हुए पेंटिंग्स का, इस तरह से मुझे लग रहा है। Means you are a creator, creator का काफ़ी ज़्यादा क्वालिटीज आपके अंदर है, लेकिन शायद आपने हो सकता है फैमिली के दबाव के वजह से, या हो सकता है कि शादी के बाद, या हो सकता है कि ड्यू टू सर्टेन सिचुएशंस वो टैलेंट आपके अंदर ही रह गया। हो सकता है वो सारे टैलेंट्स आपका बाहर निकले and you create a magical okay vibe. All right, okay. बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे मुझे लग रहा है खर्चा करने वाले हो, because आपके फाइनेंशियल पोर्शन इम्प्रूव होंगे। हो सकता है बहुत ज़्यादा खरीदारी चलेगा। ओके, हम्म यहाँ पे एक फ्लावर बुके जैसा बन चुका है। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस, ऑफर्स, अवार्ड, ठीक है, गिफ्ट, सरप्राइजेस, इस तरह से बन रहा है। If you can see this, starting from this, this is this is also like the Ace of Cups energy, जहाँ पे जो ऑफर आपके लिए आ रहा है ना, वो एक सूटेबल ऑफर है, ठीक है। उसमें कोई इस तरह से ऑफर नहीं है कि उसमें कोई करप्शन है, उसमें कोई मैनिपुलेशन है, वो कोई मैल प्रैक्टिसेस है, नो। उसमें कोई नेगेटिविटी है ना, वो नहीं होने वाला। Aquarius, Gemini, Libra is formed over here. Signs काफी ज्यादा प्रोमिनेंट है। यू है यहाँ पे लेटर, वी लेटर है फिर से। ओके, इसमें से ही तो दिख गया ना, फ्लावर बुके ही चला आया। फ्लावर बुके कब दिया जाता है अब बताओ तो, कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखना कि फ्लावर बुके कब दिया जाता है। कोई सेलिब्रेशन होता है तभी ना फ्लावर बुके बनाते हैं, राइट। या हो सकता है आप खुद फ्लावर बुके, या जिस तरह से होता है ना ऑनलाइन में फ्लावर बुकेज एंड केक्स, इस तरह का कुछ शॉप आप विजिट करो recently. Okay, to purchase something for someone, या आपके पर्सन हो सकता है आपके लिए कुछ करे। ओके, या किसी ने किया होगा आपको। ओके, जिस वक्त आप इस रीडिंग देख रहे होंगे किसी के डेफिनेटली वॉच होगा आपके आसपास, या आपने पहना पहन के रखा होगा, या आपको लगेगा आप बहुत ज़्यादा लेट हो रहे हो। हम्म I do find the Emperor energy यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाओगे आप अपने एबिलिटीज़ के ऊपर। कॉन्फिडेंस से ही ना आपको क्या होगा पता है, कॉन्फिडेंस से ही आपको आप कोई भी एग्जाम्स को क्रैक कर पाओगे। एंड डेफिनेटली मुझे लग रहा है इसी तरह से, yes, the commitment, the Emperor also stands for the commitment, so commitment is definitely going to come for you. यहाँ पे जिस तरह से मुझे लग रहा है कोई यहाँ पे एक बॉक्स, मतलब एक कंटेनर है जो काफ़ी ज़्यादा बंद है, लेकिन बहुत टाइम से शायद आप उस कंटेनर को या उस बक्से को आपने खोला नहीं होगा। So some treasure is also waiting for you guys, इस तरह का मुझे लगा। Okay, Two of Cups is energy is formed over here. Some meeting is going to be there. किसी स्पेशल पर्सन के साथ आपका मीटिंग होने वाला है, हैंड्स कोलाबोरेशन होने वाला है, पार्टनरशिप्स होने वाले हैं, बट ये लवेबल पार्टनरशिप है, रोमांटिक एनकाउंटर्स। <laughs> ओके, बार बार वी आ रहा है, सो विक्ट्री विक्ट्री विक्ट्री, ठीक है, जीत हासिल होगा ऑफ कोर्स।
Alright, but अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इश्यूज है तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा आपको उस विषय पे ध्यान देना है, क्योंकि हर एक रिलेशन, हर एक इंसान हमारे लाइफ में आते हैं वो इस तरह से नहीं होते बिल्कुल कि वो हमारे ट्रस्ट को तोड़ के चले जाएंगे। No no. Okay, you letter bar bar form हो रहा है। So union, reconciliation of course is there for you, मिलन होने, होने वाला है। Okay, hmm, all right. So very soon you are also going to receive some good news regarding your pregnancy also at the same time. I did feel about that. Okay. अभी हम देख लेते हैं यहाँ से कि, uh, through the Moonology oracle cards कि आपके लाइफ में क्या-क्या चीज़ है जो आपको बिल्कुल ध्यान रखने चाहिए या होने वाला है। So Universe, spirit guides and angels, please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लाइफ में क्या मैसेजेस हैं उनके लाइफ के लिए। Nothing will come of this situation. अगर आप बहुत ज़्यादा ट्रस्ट इश्यूज है या बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे हो, उससे कुछ नहीं हासिल नहीं होगा। देखो, the end of a tough cycle approaches, बहुत एक जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि बहुत कुछ टफ फेज आपके लाइफ में जाने वाला है, ठीक है। Full moon in Capricorn, a time for healing, सब कुछ सही हो जाएगा। देखो वो टेम्पररी था ना, मैंने आपको बताया था कि वो सिचुएशन जो था ना वो एक टेम्पररी सिचुएशन था जहाँ पे आपके, अ, ट्रस्ट लेवल पे जहाँ पे इफेक्ट हुआ, जहाँ पे आपके सेंटिमेंट्स को इफेक्ट किया गया, वो एक टेम्पोररी सिचुएशन था। Look at the bigger picture, full moon in Sagittarius. देखो, of course step out of your comfort zone, जो आप जो जिस लेवल पे हो ना आप, उसी लेवल से आपको बाहर जाना है और आप बाहर जाओगे भी। देखो the answers you need are coming, जो आंसर्स आपको चाहिए था यहाँ पे टू, ओके सोलमेट्स वहाँ पे मुझे दिखे तो यहाँ पे देखो भी soulmates energy, the answers you need are coming. अगर आपके पर्सनल रिलेटेड कोई सवाल है, ठीक है, तो डेफिनेटली वो आंसर्स आ रहे हैं। So Gemini, okay, so this is all about today's reading guys. I hope you had enjoyed it, and if you had enjoyed and if you had loved, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness. Thank you guys.